स्वागत है आपका IT Simplified in Hindi पर। और बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हम लोग किसी इलेक्ट्रिक डिवाइस को इलेक्ट्रिक सॉकेट से कनेक्ट करते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम लोग सीपीयू को मदरबोर्ड पर एक सॉकेट से कनेक्ट करते हैं। जब हम लोग किसी इलेक्ट्रिक डिवाइस को इलेक्ट्रिक सॉकेट से कनेक्ट करते हैं तो वो डिवाइस इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो से जुड़ जाता है और इलेक्ट्रिसिटी को इस्तेमाल करने लगता है। ठीक वैसे ही जब हम लोग किसी सीपीयू को मदरबोर्ड पर सीपीयू के सॉकेट से कनेक्ट करते हैं तो वो सीपीयू मदरबोर्ड पर मौजूद बाकी सारे कंपोनेंट से जुड़ जाता है और बाकी सारे कंपोनेंट्स के साथ कनेक्ट कर पाता है। अब किसी भी मदरबोर्ड पर जो सीपीयू को लगाने का सॉकेट होता है वो सॉकेट तीन तरीके का होता है। पहले को कहते हैं pga मतलब Pin Grid Array, दूसरे को कहते हैं lga मतलब Land Grid Array, और तीसरे को कहते हैं bga मतलब Ball Grid Array. हम लोग सीपीयू के इन तीनों तरह के सॉकेट्स को एक एक करके समझेंगे और इन्हें समझने के बाद हम ये भी सर्च करेंगे कि आपके डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप का सीपीयू किस तरह के सॉकेट में इंसर्टेड है। ये हो गया pga सॉकेट में इस्तेमाल होने वाला सीपीयू। इस सीपीयू में कई सारे पिन्स होते हैं, सीपीयू के ऊपर ही पिन होते हैं और इस सीपीयू को लगाने का जो सॉकेट है वो कुछ ऐसा होता है। तो Pin Grid Array के केस में सीपीयू पर पिन्स होते हैं और सीपीयू को लगाने का जो सॉकेट होता है उस सॉकेट में होल्स होते हैं। pga में किया कुछ ऐसा जाता है कि सीपीयू को इसके सॉकेट में बिना किसी इनिशियल फोर्स के, बिना किसी एक्सटर्नल फोर्स के ड्रॉप कर दिया जाता है ताकि हर एक पिन अपने होल में आराम से चला जाए। इस तरह के सॉकेट के साथ प्रॉब्लम यह है क्योंकि पिन सीपीयू के ऊपर होता है, सीपीयू के चिप के ऊपर होता है, इसलिए अगर एक भी पिन टूट गया इंसर्ट करने में तो समझिए आपका सीपीयू गया। तो यही एक प्रॉब्लम है इस तरह के सीपीयू के साथ। AMD ज्यादातर इसी तरह के सॉकेट का सीपीयू बनाता है। pga कैटेगरी के सॉकेट वाला सीपीयू AMD बनाता है। अब pga कैटेगरी में भी कई सारे सॉकेट्स हो सकते हैं, जैसे कि सॉकेट 604, सॉकेट 603 एक्सेट्रा। हर एक कैटेगरी के सॉकेट में अलग-अलग नंबर ऑफ पिन्स होते हैं, तो एक कैटेगरी के सॉकेट का सीपीयू दूसरे कैटेगरी के सॉकेट में नहीं लग पाएगा। अगर सॉकेट और सीपीयू के बीच एक भी पिन कम ज्यादा हुआ तो वो सीपीयू उस सॉकेट में नहीं लगेगा। अब आते हैं lga कैटेगरी के सॉकेट पर। lga मतलब Land Grid Array. यहाँ पर जो पिन्स होते हैं वो पिन्स होते हैं सॉकेट में और सीपीयू के ऊपर पैड्स होते हैं। अब सॉकेट के पिन को सीपीयू के पैड के ऊपर टच करवा दिया जाता है ताकि हर एक पिन सीपीयू के पैड पर टच करे और इस तरह से सीपीयू बाकी मदरबोर्ड के कंपोनेंट से कनेक्ट कर पाता है।
इंटेल ज्यादातर इस तरह के सीपीयूज का इस्तेमाल करता है और इस तरह के सॉकेट्स में भी कई तरह के सॉकेट पाए जाते हैं, जैसे कि L G A eleven fifty, L G A eleven fifty one, L G A eleven fifty five, L G A two zero one one etcetera. हर एक तरह के सॉकेट में of course number of pins अलग-अलग होते हैं और एक दिए हुए सॉकेट का सीपीयू दूसरे सॉकेट में इंसर्ट नहीं हो सकता। यहाँ पर चूंकि सीपीयू के ऊपर पिन नहीं होता, इसलिए सीपीयू के खराब होने का प्रोबेबिलिटी काफी कम होता है। अक्सर जो डेस्कटॉप कैटेगरी के प्रोसेसर होते हैं या फिर सर्वर कैटेगरी के प्रोसेसर होते हैं, मतलब वो प्रोसेसर जो कि मोबाइल प्रोसेसर ना हो, लैपटॉप या मोबाइल फोन के प्रोसेसर ना हो, ऐसे प्रोसेसर्स अक्सर हाँ lga या फिर pga कैटेगरी के सॉकेट्स इस्तेमाल करते हैं। अभी हम लोग देखेंगे थोड़ी देर में कि इंटेल के सीपीयूज मोबाइल कैटेगरी में या फिर डेस्कटॉप कैटेगरी में किस तरह के सॉकेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगला जो कैटेगरी आता है सॉकेट का, सीपीयू के सॉकेट का, वो है bga यानी कि Ball Grid Array. यहाँ पर सीपीयू के ऊपर बॉल्स होते हैं और यहाँ पर सॉकेट के ऊपर भी कई सारे बॉल्स को अटैच करने की जगह होती है। अब यहाँ पर किया यह जाता है कि सोल्डिंग करके, सोल्डिंग गन एक होता है, सोल्डिंग गन करके सीपीयू को मदरबोर्ड पर वहां सॉकेट के अंदर परमानेंटली अटैच कर दिया जाता है। फिर इस सीपीयू को रिमूव नहीं किया जा सकता। हाँ, बिल्कुल ये नहीं कहूंगा कि रिमूव किया ही नहीं जा सकता, लेकिन इसके लिए काफी ज्यादा स्किल की जरूरत होती है और ये रिमूव करने के लिए होता नहीं है। कई सारे महारथी हैं जो कि रिमूव कर सकते हैं इसे भी, लेकिन ये रिमूव करने के लिए होता नहीं है। इसे मदरबोर्ड पर सॉकेट में सोल्ड कर देने के लिए होता है और एक बार सीपीयू अगर अपने सॉकेट में सोल्ड हो गया तो फिर उसे निकाला नहीं जाता है। इस तरह का सॉकेट ज्यादातर मोबाइल कैटेगरीज के सीपीयू के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। तो अब इंटेल के वेबसाइट पर चलते हैं और चेक करते हैं कि कौन से प्रोसेसर किस तरह के सॉकेट का इस्तेमाल कर रहा है। आइए Intel tenth generation i three processor को ओपन करें। और पिछली बार जब मैं वीडियो बना रहा था प्रोसेसर के वर्टिकल सेगमेंट पर, जिसमें मैंने बताया था कि मोबाइल कैटेगरी, डेस्कटॉप कैटेगरी वगैरह के प्रोसेसर कौन-कौन से होते हैं, तो उस समय टेंथ जनरेशन कोर प्रोसेसर का डेस्कटॉप वर्जन नहीं आया था और अब टेंथ जनरेशन कोर प्रोसेसर का डेस्कटॉप वर्जन आ चुका है। तो यहाँ पर जो चार कोर और आठ थ्रेड वाले सीपीयू आपको दिखाई दे रहे हैं वो एक्चुअली डेस्कटॉप वर्टिकल सेगमेंट के प्रोसेसर्स हैं। तो ये एक मिल गया मुझे डेस्कटॉप वर्टिकल सेगमेंट का प्रोसेसर टेंथ जनरेशन में, और दूसरा है यहाँ पर एक और ढूंढ लूं मैं, ये रहा मोबाइल वर्टिकल सेगमेंट का प्रोसेसर टेंथ जनरेशन में। तो ये रहा डेस्कटॉप वर्टिकल सेगमेंट का प्रोसेसर और ये रहा मोबाइल वर्टिकल सेगमेंट का प्रोसेसर। इसके बारे में काफी ज्यादा बातें हो चुकी हैं कि अलग-अलग वर्टिकल सेगमेंट्स में क्या-क्या खासियत होती है। तो चलिए सबसे पहले पहुंचते हैं हम लोग यहाँ इसके सॉकेट सपोर्टेड ऑप्शन पर।
क्या लिखता है यहाँ पर, F C L G A twelve hundred means land grid array. That means ये जिस तरह के सॉकेट में लगेगा वो Land Grid Array का सॉकेट होगा। उस सॉकेट में पिन होंगे और इसके सीपीयू पर कॉन्टैक्ट पैड्स होंगे। पैड्स उन पिन्स में टच हो जाएंगे और फिर सीपीयू बाकी के मदरबोर्ड से कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर बात करें इस मोबाइल वर्टिकल सेगमेंट के प्रोसेसर की, तो इसके जरा हम लोग आ जाएं सॉकेट सपोर्टेड ऑप्शन के पास। क्या लिखता है यहाँ पर, F C B G A fifteen twenty eight means ये Ball Grid Array कैटेगरी के सॉकेट में जाएगा और मदरबोर्ड पर परमानेंटली अटैच कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से कोई भी प्रोसेसर किस तरह के सॉकेट में इंसर्ट किया जाएगा ये आप उस प्रोसेसर के नाम के थ्रू सर्च कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि प्रोसेसर के सॉकेट्स का पूरा कॉन्सेप्ट आपके समझ में आ गया होगा कि कोई भी प्रोसेसर किस तरह के सॉकेट पर इंसर्ट होता है। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ऐसे इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स के लिए subscribe कीजिए IT Simplified in Hindi. धन्यवाद।